नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Study IQ Academy स्वागत है। आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण जानकारी बताने वाला हूं। दोस्तों, कल जो जानकारी बताई थी वो जानकारी वैसे तो जो योग्यता वगैरह मैंने बताई थी वो बिल्कुल सही थी, परंतु उसमें जो दोस्तों डेट वगैरह जो लिखी हुई थी वो गलत मेंशन थी। वो क्या है, पहले ही नोटिफिकेशन जारी हो गया होगा राज्य सरकार के द्वारा गलती से, मतलब क्योंकि जो है पहले पदों की संख्या कम थी, फिर पदों की संख्या बढ़ाई गई थी, मतलब दबाव पड़ने के बाद। तो वो पहले वाला नोटिस है जो दबाव वगैरह पड़ा नहीं था ना, उससे पहले जो नोटिस जारी होने वाला था और फॉर्म भरने की जो डेट थी वो पाँच अक्टूबर से और जो है इक्कीस तारीख तक होने वाली थी, परंतु विद्यार्थियों ने जो है जोर लगाया, बहुत सारे मंत्री वगैरह ने आवाज़ उठाई कि जो है इस प्रकार से नहीं होना चाहिए, इसलिए दोस्तों वो नोटिस था। परंतु जो योग्यता वगैरह है वो वही रहने वाली है जैसा कि मैंने आपको कल बताया था। तो आप किसी विद्यार्थी को बुरा लगा और किसी को लगा हो कि ऐसी गलत जानकारी थी तो इसलिए मैं क्षमा चाहता हूँ, परंतु मैंने कमेंट बॉक्स में लिख दिया था कि यह जानकारी इस प्रकार से पढ़नी है आप लोगों को, ठीक है। लिखा था कि नहीं लिखा था आपने अच्छे से देखा होगा तो अच्छे से समझ में आ गई होगी आप लोगों की वो बात। अब मैं आपको बताऊँगा आज महत्वपूर्ण जानकारी राजस्थान मदरसा बोर्ड जयपुर, क्योंकि हम सटीक जानकारी बताते हैं और यदि दोस्तों कुछ गलती हो जाती है तो हम क्षमा मांग लेते हैं और नीचे कमेंट में लिख भी देते हैं, कमेंट पढ़ लिया करो। तो दोस्तों यहाँ पर राजस्थान मदरसा बोर्ड जयपुर की तरफ से विज्ञापन जारी किया गया, विज्ञप्ति संख्या यही थी, वो भी विज्ञप्ति संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस चौबीस। राजस्थान मदरसा बोर्ड जयपुर से पंजीकृत मदरसों में Rajasthan contractual hire to civil post rule 2022 के तहत संविदा आधार पर शिक्षा अनुदेशकों, कंप्यूटर अनुदेशकों के पदों पर योग्य अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। देखिएगा यहाँ पर एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर यानी कि शिक्षा अनुदेशक और कंप्यूटर अनुदेशक, इंस्ट्रक्टर कंप्यूटर अनुदेशक, तो यहाँ पर शिक्षा अनुदेशकों की इकतालीस सौ तिरालीस पदों पर भर्ती होगी और सत्ताईस सौ पदों पर कंप्यूटर अनुदेशक की भर्ती होगी। जानकारी बता देते हैं, इसके फॉर्म 27 अक्टूबर 2023 से भरे जाएंगे, 25 नवंबर 2023 रात्रि 12 बजे तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। आगे जानकारी बताएं कि इसका विस्तृत विज्ञापन जो है इस वेबसाइट पर 27 तारीख को मिलेगा आपको, परंतु आपको अभी से तैयारी तो शुरू करनी है, आपको फॉर्म भरने के लिए जानकारी तो चाहिए, तो मैं आपको वही नोटिस बताता हूं जो कल मैंने आपको बताया था। उसमें केवल और केवल क्या जानकारी देखेंगे हम, योग्यता देखेंगे। चलिए योग्यता क्या रहने वाली है इसकी। तो दोस्तों ये रहा नोटिस, ये नोटिस पहले जारी होने वाला था, परंतु अब इसे आप चेंज कर दीजिए, अब ये नोटिस हटा दीजिए आप यहाँ से ऊपर डेट वगैरह को, आपको ये भी नहीं पढ़ना है। आपको क्या पढ़ना है वो आपको मैं बताऊंगा जानकारी। आपको पढ़ना है ऑनलाइन प्रक्रिया हेतु आवेदक को ऑनलाइन फॉर्म एवं फीस भरनी होगी। आवेदक जिलावार पदों हेतु मांगे गए हैं, जिला विवरण संलग्न आपको उस नोटिस आएगा उसमें दिखा जाएगा, आपको उसमें पता चल जाएगा कि कौन से जिले में कितने पद है। आवेदन पत्र में अभ्यर्थी को अपनी पसंद की तहसील का विकल्प भी भरना होगा कि आप जॉब कहाँ करना चाहते हो। आवेदन फॉर्म भरने के बाद फॉर्म का प्रिंट आउट निकालेगा।
उक्त फॉर्म के प्रिंट आउट को वांछनीय दस्तावेजों की सत्यापित प्रतियों के साथ चयनित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में प्रस्तुत करना होगा। जब आप काउंसलिंग करवाने जाओगे तो आपको ये जो है आपका प्रिंट आउट भी ले जाना होगा, ठीक है। चयनित नहीं किए गए अभ्यर्थियों के फॉर्म बोर्ड में जमा नहीं करवाना होगा। आवेदन पत्र की अंतिम तिथि पूर्ण होने के बाद न्यूनतम योग्यता वरीयता के आधार पर सभी आवेदकों की वरीयता सूची ऑनलाइन जारी की जाएगी। यानी कि आपके मेरिट के आधार पर होगी तो आपकी फिर से सूची वगैरह जारी कर दी जाएगी। स्वीकृत पदों की संख्या में कमी या बढ़ोतरी की जा सकती है, परंतु ये जो नोटिस था पहले इतने पदों पे दोस्तों यहाँ पर जो मदरसा कंप्यूटर शिक्षा अनुदेशक है इसके पदों पे भर्ती होने वाली थी, परंतु सरकार के ऊपर दबाव बना तो लगभग 1500 पद फिर से बढ़ाए गए, मतलब 1500 के मतलब पूरे करके 2700 पद कर दिए गए, ऐसे समझ लीजिए आप। तो इस प्रकार से था मामला। सैलरी आपको यहाँ पर इस प्रकार से बताई गई है, परंतु आगे जो नोटिस आएगा ऑफिशियल उसमें बता देंगे क्या रहेगा। अब यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं, तो आपकी कम से कम शैक्षणिक योग्यता अनिवार्य क्या होनी चाहिए? अनिवार्य होनी चाहिए आपकी सीनियर सेकेंडरी पास होनी चाहिए, दोनों में सीनियर सेकेंडरी तो पास होना चाहिए। और आपको बताया गया है इसमें बीएसटीसी और बीएड आपने कर रखी है, आपने बीएसटीसी बीएड कर रखी है तो शिक्षा अनुदेशक के आप फॉर्म भर सकते हैं, परंतु आपके अनिवार्य यहाँ पर बोला गया है कि उर्दू होना ही चाहिए। क्या होना चाहिए? उर्दू सब्जेक्ट होना ही चाहिए। समझ गए बात? अनिवार्य है, यहाँ अनिवार्य लिखा हुआ है, यहाँ अच्छी लिखा हुआ है, ठीक है। शिक्षा अनुदे शिक्षा अनुदेशक बनना है तो आपको, जबकि शिक्षा अनुदेशक कंप्यूटर शिक्षा अनुदेशक बनना है आपको तो आपके लिए बारहवीं पास तो होना चाहिए, प्लस आपको जो यहाँ चार नंबर का पेरा लिखा हुआ है नीचे मैं आपको बताऊंगा वो होनी चाहिए। और उर्दू उर्दू है तो भी चलेगी, नहीं है तो भी चलेगी। उर्दू है तो आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है, समझ गए। तब भी फॉर्म भर सकते हो आप, उर्दू नहीं थी तब भी। मदरसा उर्दू शिक्षा अनुदेशकों के लिए उर्दू योग्यता अनिवार्य है, यदि उर्दू नहीं है तो फॉर्म ही नहीं भर सकते, पहली बात। जबकि मदरसा कंप्यूटर शिक्षा अनुदेशक, मैंने कंप्यूटर अनुदेशक की बात करी, उर्दू योग्यता अनिवार्य नहीं है, उर्दू है तो भी चलेगा, नहीं है तो भी फॉर्म भर सकते हो। इस पद है तो उर्दू योग्यता रखने वाले 20 प्रतिशत अतिरिक्त अंक दिए जाएंगे, यानी कि जिसके पास उर्दू होगी उसको 20 अंक मिलेंगे, पर इतने लोगों के पास जो है उर्दू नहीं मिलने वाली, जिस प्रकार से मैं योग्यता बताने वाला हूँ। उर्दू योग्यता है तो मान्यता प्राप्त बोर्ड विश्वविद्यालय से माध्यमिक एवं उससे उच्च स्तर पर उर्दू विषय सहित परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। अब देखो यहाँ पर कंप्यूटर योग्यता, यानी कि कंप्यूटर शिक्षक अनुदेशक के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए। प्रथम वरीयता इनको दी जाएगी जो निम्न में से एक डिग्री हो। किस कौन कौन सी? यदि आपने एमसीए कर रखा है, बीसीए कर रखा है तो आपको पहले दिया जाएगा, मतलब इनमें से चारों में से कोई। ग्रेजुएट हो आप कंप्यूटर साइंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, आईटी हो, कुछ भी हो इनमें से। Graduate with computer subject from university से हो तो भी भर सकते हो। Other education graduate degree in computer from university से है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं।
यदि आपने किसी प्रकार का कोई डिप्लोमा वगैरह कर रखा है, कंप्यूटर सर्टिफिकेट है आपके पास, कोई भी डिप्लोमा का डिप्लोमा सर्टिफिकेट है कंप्यूटर से संबंधित, तो आप सभी आवेदन कर सकते हो, द्वितीय वरीयता उनको दी जाएगी। तो ये योग्यता होने वाली है दोस्तों। तो यानी कि शैक्षणिक योग्यता इसमें बारहवीं मांगी है और बारहवीं के बाद ये सब्जेक्ट होने चाहिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। तो मतलब अब आपका नोटिस और भी जो है ऑफिशियल आ जाएगा, तब और क्लियर हो जाएगा। ये नोटिस था दोस्तों एक जो है वायरल हो रखा था, उसी के आधार पर मैंने योग्यता बताने की कोशिश की है आप लोगों को। जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, धन्यवाद। जैसे इसका ऑफिशियल सत्ताईस तारीख को नोटिस आएगा तो वो जानकारी मैं आपको बता दूंगा।